गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा, आज हम पढ़ने जा रहे हैं वसंत का पाठ दस, अपूर्व अनुभव, जो कि एक कहानी है। प्रस्तुत पाठ में एक अपंग बच्चे की कहानी का वर्णन किया गया है। अपंग मैंने विकलांग। किस तरह से एक लाचार बालक अपने मन की इच्छा को पूरा नहीं कर पाता, लेकिन एक अच्छे दोस्त के साथ मिलकर असंभव कार्य को भी संभव किया जा सकता है। इस कहानी के माध्यम से लेखक ने यह बताने का प्रयास किया है कि कोई भी कार्य हो, उसे हम करने में यदि असक्षम हैं, लेकिन हम बार बार यदि उसे करने की कोशिश करते हैं तो हम उस कार्य को भी पूरा कर सकते हैं। चलिए अब कहानी की ओर बढ़ते हैं। सभागार में शिविर लगने के दो दिन बाद तोतो चान के लिए एक बड़ा साहस का दिन था। इस, यह कहानी जो है दो मित्रों की कहानी है, जिसमें से एक का नाम तोतो चान और दूसरे का नाम है यासुकी चान। यासुकी चान जो है एक विकलांग बालक है। उस दिन उसको यासुकी चान को मिलना था। इस बात का पता उसके माता पिता और यासुकी चान को नहीं था। उसने यासुकी चान को अपने पेड़ पर चढ़ने का मौका दिया था। तोतो चान का पेड़ मैदान के बाहरी हिस्से में कुहोनबुत्सु जाने वाली सड़क के पास था। तोतो चान हमेशा खाने की छुट्टी के समय या स्कूल के बाद उसी पेड़ पर मिला करती थी। बच्चे अपने अपने पेड़ को निजी संपत्ति मानते थे। यासुकी चान को पोलियो था, इसलिए वह पेड़ पर नहीं चढ़ पाता था और किसी भी पेड़ को निजी संपत्ति नहीं मानता था। और इसलिए तोतो चान ने उसे पेड़ पर चढ़ने के लिए आमंत्रित किया था। उसने यह बात किसी को भी नहीं बताई थी, क्योंकि अगर किसी बड़े को पता चल जाएगा तो वह उसे ज़रूर डांटते, क्योंकि यासुकी चान पोलियो पीड़ित बच्चा है और तोतो चान उसे पेड़ पर चढ़ाने का प्रयास करेगी तो उसे डांट अवश्य पड़ती। घर से निकलते समय उसने अपनी माँ से झूठ बोला कि वह यासुकी चान के घर डेनेन चौफू जा रही है। जाने से पहले रॉकी को सच बताए बिना तोतो चान से नहीं रहा गया। तोतो चान को यासुकी चान मैदान में क्यारियों के पास मिला। यासुकी चान उससे कुल एक साल बड़ा था। यासुकी चान पैर घसीटता हुआ तोतो चान की ओर बढ़ा। तोतो चान उत्तेजित थी। वह इसी उत्तेजना के कारण ठहाका मारकर हंसने लगी और उसके साथ यासुकी चान भी हंसने लगा। तोतो चान ने चौकीदार की छप्पर से सीढ़ी लाकर सीढ़ी लाकर पेड़ के तने के सहारे लगा दी। उसने कुर्सी के सहारे ऊपर चढ़कर सीढ़ी के किनारे को पकड़ लिया। तब उसने यासुकी चान को बुलाकर पेड़ पर चढ़ने के लिए कहा। यासुकी चान के हाथ पैर कमज़ोर होने के कारण वह बिना सहारे के पहली सीढ़ी पर भी नहीं चढ़ पाया। तोतो चान ने उतरकर उसे पीछे से धक्का दिया, पर वह अपने काम में सफल नहीं हो पाई। यासुकी चान निराश हो गया और सिर झुकाकर खड़ा हो गया। तोतो चान समझ गई कि वह काम को जितना आसान सोचे बैठी थी, काम उतना आसान नहीं था। तोतो चान की हार्दिक इच्छा थी कि वह उसके पेड़ पर चढ़े। यासुकी चान के मन में भी उत्साह था, परंतु वह उदास था, इसलिए उसे हंसाने के लिए वह गाल फुलाकर तरह तरह के चेहरे बनाने लगी। अचानक तोतो चान को एक उपाय सूझता है। वह दौड़कर चौकीदार की छप्पर में जाती है। वहाँ उसे एक तिपाई सीढ़ी मिलती है, जिसे लेकर वह पेड़ के पास पहुँचती है। तिपाई की ऊपरी सीढ़ी द्विशाखा तक पहुँच रही थी। द्विशाखा मैंने दूसरी शाखा तक पहुँच रही थी। यासुकी चान को पसीना आ रहा था। उसने निश्चय के साथ पाँव उठाकर पहली सीढ़ी पर रखा। उन दोनों को बिल्कुल भी पता नहीं चला और यासुकी चान ऊपर चढ़ने लगा। दोनों का ध्यान ऊपर तक पहुँचने में था। तोतो चान उसका एक एक पैर सीढ़ी पर रखने में मदद कर रही थी। यासुकी चान पूरी शक्ति के साथ जूझते हुए आखिर में वह ऊपर तक पहुँच गया। अचानक सारी की हुई मेहनत बेकार लगने लगी। यासुकी चान सीढ़ी थामे तोतो चान की तरफ़ ताकने लगा। उसने यासुकी चान की पोलियो से पिचकी और अकड़ी उंगलियों वाला हाथ अपने हाथ में थाम लिया और उसे पेड़ की दूसरी तरफ़ खींचने लगी।
उस समय द्विशाखा पर खड़ी तोतो चान द्वारा यासुकी चान को पेड़ की ओर खींचते हुए अगर कोई बड़ा देखता तो ज़रूर डर के मारे चीख उठता। वह उसे अपने नन्हे नन्हे हाथों से पूरी ताकत से यासुकी चान को खींच रही थी। काफ़ी मेहनत के बाद दोनों आमने सामने पेड़ की द्विशाखा पर थे। उस दिन यासुकी चान ने दुनिया की एक नई झलक देखी, जिसे उसने पहले कभी नहीं देखा था। वे बड़ी देर तक पेड़ पर बैठे गप्पे लड़ाते रहे। यासुकी चान ने तोतो चान को बताया कि उसकी बहन अमेरिका में है, वहाँ टेलीविज़न जैसी एक चीज़ होती है। जब वह जापान में जाएगा तब हम बैठे बैठे सुमो कुश्ती देख सकेंगे। तोतो चान समझ ना पाई कि यासुकी चान के लिए जो कहीं भी दूर तक चल नहीं सकता, उसके लिए घर बैठे चीज़ों को देख लेने के क्या अर्थ होंगे। बल्कि वह सोचती रही कि सुमो पहलवान का आकार टेलीविज़न से बड़ा होता है तो हम उसे डिब्बे में कैसे देख पाएँगे। परंतु उसे यह बात बड़ी लुभावनी लगी। उस समय टेलीविज़न के बारे में कोई नहीं जानता था। दोनों बेहद खुश थे, परंतु यासुकी चान के लिए पेड़ पर चढ़ने का यह पहला और अंतिम मौका था। यानी कि यासुकी चान बच्चा जो है पोलियो से पीड़ित है, वह अपने मदद से पेड़ पर नहीं चढ़ पाता। वह तोतो चान जो कि उसकी मित्र है, उसकी मदद से पेड़ पर चढ़ा था। अगर इस घटना का किसी बड़े को पता चलता तो दोनों बच्चों को ही डांट पड़ती, लेकिन किसी को, दोनों मित्रों में से किसी ने भी किसी बड़े को नहीं बताया, ना ही किसी की मदद ली। तो इस प्रकार बेटा, अगर हम कोशिश करते हैं किसी भी कार्य को करने की, अगर हमें कोई भी कार्य मुश्किल लगता है और हम उसे बार बार करने की कोशिश करते हैं तो वह कार्य संपन्न हो जाता है, वह पूरा हो जाता है। इसलिए हमें जीवन में भी लगातार आगे बढ़ना है और आगे बढ़ने के लिए क्या है कि हमें मेहनत करनी है और हमें कभी भी मेहनत करने से, कर्म करने से कभी भी पीछे नहीं हटना है।